हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नीला और आप देख रहे हैं nature with Neela Hindi. Friends, आज तबीयत ख़राब होने की वजह से थोड़ा गला दबा हुआ है। ये कोई नई बात नहीं है, रोज़ ही मेरा गला दूसरा ही लगता है। तो आज आ, हम जिस प्लांट को अभी देख रहे हैं ये है Tomy atkins का प्लांट और इसमें देखिए ये मदर प्लांट है, इसमें फ्रूट लगा हुआ है। और इस video आज जो मैं दे रही हूँ इसका सिर्फ एक ही रीज़न है कि हम लोग अभी इस जो आम का पौधा है इसके ऊपर बहुत ही मतलब आकर्षित है और हम लोग भी बहुत जगह से इसको ख़रीद रहे हैं। तो ख़रीद हम रहे हैं इसीलिए इसको आइडेंटिफाई करना ज़रूरी है और इसीलिए इसको अच्छी तरह से आप लोग देख लीजिए, इसके पत्ते को, इसके फ्रूट को, ये कैसा दिखने में होता है ताकि आप लोग ना ठगे। जहाँ से भी आप लोग पौधा खरीदिए उसको अच्छी तरह से देख लीजिए, क्योंकि हम लोग पौधा लगाते हैं पहले उसका फ्रूट का इन्फॉर्मेशन अगर हम लोगों को मिल जाए तो बहुत अच्छा होता है। अभी तो इंटरनेट का ज़माना है, कहाँ से ये आम आया है, किसने तैयार किया है, ये सब आप लोगों को मिल जाएगा। ये यूएसए के फ्लोरिडा से इसका मतलब आ, हुआ है सृष्टि। और ये मीठे के लिए उतना फेमस नहीं है जितना कि कमर्शियल वैल्यू इसका बहुत है, क्योंकि इसका लाइफ जो है, सेल्फ लाइफ जो है ये बहुत ज़्यादा है और इसीलिए अमेरिका में, यूएसए में ये बहुत फेमस है, कमर्शियल वैल्यू इसका बहुत ज़्यादा है। तो आज हम लोग इसको खाएंगे और देखेंगे कि ये सचमुच कितना मीठा है, कितना अच्छा है और कितना फ्लेवर इसका है। और जो लोग डायबिटिक पेशेंट है, जो फ्रेंड, उन लोगों के लिए ये mango बहुत ही अच्छा एक mango है, क्योंकि वो वो फ्रेंड लोगों को भी mango बहुत पसंद है, लेकिन आ, बहुत टाइम क्या होता है कि डायबिटिक के वजह से, डायबिटिक होने के वजह से वो लोग खा नहीं पाते हैं। तो ये जो mango है Tomy atkins, इसको आप लोग खा सकते हैं, ये बहुत ही अच्छा होता है। तो आज हम लोग video में जानेंगे, खाएंगे, टेस्ट करेंगे, इसका brix कितना होता है सब। तो चलिए video को हम लोग स्टार्ट करते हैं। और पत्ता मैंने गौर से नज़दीक से आप लोगों को दिखा दिया है।
हेलो फ्रेंड, मैं हूँ शिवचिनी।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ सीमंतिनी और आप देख रहे हैं nature with Neela Hindi. Friends, आज मैं देखिए ये Tomy atkins जो mango है इसको मैं आ, इसका एक रिव्यू दूंगी। इसको, इस mango जो है इसको हम काटेंगे, खाएंगे और बोलेंगे ये एकदम मीठा है। और फिर हम लोग इसको
brix meter में।
bricks, brix meter में हम लोग माप के बताएंगे कि ये कितना है। तो चलिए फ्रेंड्स, देखिए ये जो Tomy atkins mango है इसको काटना हो गया है। अभी हम लोग इसको खाएंगे और बताएंगे ये कैसा खाने में है। सियोर्शिनी इसको खा के बताएंगी।
मीठा। हाँ फ्रेंड्स, बहुत मीठा नहीं है पर अच्छा है खाने में। सेंसेशन mango की तरह ही है ये, बहुत अच्छा है। फ्रेंड्स देखिए, Tomy atkins mango का जो गुठली है वो बनाना mango की तरह ही पतला है। देखिए फ्रेंड्स, चलिए अब लोग हम इसको brix meter में माप के फिर आपको बताते हैं ये कितना है। चलिए
फ्रेंड्स, मैंने भी इस आम को थोड़ा सा खाया है और इस आम का जो सेल्फ लाइफ है बहुत अच्छा है, मैंने कहा है। इसको मैंने पौधे से निकाल के फाइव डेज़ तक घर में रखी थी, उसके बाद इसको काटा गया है। फिर भी देखिए ये अंदर का जो पल्प है वो पूरा सॉलिड है और टाइट है, मतलब एकदम भी गला हुआ नहीं है। ये इसका बहुत अच्छा है, खासियत है। और अभी brix meter में देखिए, इसको मैं दिखाती हूँ, इसका 19 दिखा रहा है। तो 19 मीठा बहुत अच्छा ही मीठा होता है। ट्वेंटी ट्वेंटी वन बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन 19 अच्छा मीठा है। और खाने में ना बिल्कुल अलग है, मतलब दूसरे आमों से बिल्कुल ही अलग खाने में है।
फ्रेंड्स, इसका जो, इस mango का जो tss level है वो दिखा रहा है ये 19 का है, पर आज तक जो भी mango मैंने खाया है उसमें से ये बहुत ही अलग टेस्ट है। और देखिए इसमें बिल्कुल भी एक दो भी रैशेस नहीं है इसमें, देखिए। और इसका जो गुठली है वो बहुत ही पतला है, बनाना mango की तरह। देखिए फ्रेंड्स, इस पूरे video को देखने के लिए आपको बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
धन्यवाद, नमस्कार।